दोस्तों Pradeep Giri Academy चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जो स्टार्ट करने वाले हैं टॉपिक है उसका नाम है दोस्तों general force system. General force system बहुत ही अच्छे से ये भी आपको समझ में आएगा अगर आपने कॉन्करेंट पढ़ा होगा, पैरेलल पढ़ा होगा तो। अब नेक्स्ट पार्ट है दोस्तों GENERAL FORCE SYSTEM. तो यहाँ पे अगर आप देखोगे ध्यान से, अगर आप देखोगे ना तो जितने भी फोर्सेस है वो एक पॉइंट पे हैं, ना तो वो सभी फोर्सेस एक दूसरे को पैरेलल हैं। और हमें क्या करना है दोस्तों, इसका रिजल्टेंट फाइंड आउट करना है और इसका डिस्टेंस फाइंड आउट करना है वो वाले पॉइंट से। तो चलते हैं दोस्तों वन बाय वन चीज़ों को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मेरा तो यही टास्क होगा कि मैं इसको कॉपी कर लूँ और कॉपी करके मैं इसको यहाँ पे इस वे में मैं यहाँ पे क्या कर दूँ, रख दूँ। अब देखो मैंने यहाँ पे कॉपी किया, यहाँ पे चीज़ों को रखा। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो देखो सबसे पहले कोई इंक्लाइन force है क्या उसके अंदर, तो पहले सबसे पहले उसके कंपोनेंट फाइंड आउट कर लो, रिजोल्व कर दो उसको। तो देखो मैं इंक्लाइन force मुझे ये दिखाई दे रहा है, बहुत ज़्यादा ही बड़ा इंक्लाइन हो गया है। तो देखो अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये वाला पार्ट मुझे इंक्लाइन force दिख रहा है। अब ये दिखाई दे रहा है तो आप सभी लोगों को पता है कि ये जो इंक्लाइन force है इसकी वजह से इसके दो कंपोनेंट होंगे, एक कंपोनेंट नीचे के साइड आएगा। आप चाहिए तो इसको यहाँ आगे भी एक्सटेंड कर सकते थे, कोई दिक्कत नहीं, बट यहाँ पे भी आप कर सकते हो। अब मैं थोड़ा सा और यहाँ ले रहा हूँ। अब अगर आप ध्यान से अच्छे से देखने की कोशिश करोगे तो दोस्तों यहाँ पे सबसे बड़ा टेंशन ये है, हाँ ये दोनों के बीच में अगर आप डायग्राम को पीछे देखोगे तो देखो 90 का एंगल है। अब 90 का एंगल अगर ये दोनों के बीच में है तो ये अपने पास एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है कि उससे मैं आगे कैसे बढ़ूं, क्योंकि ये सबसे मेन होता है कि आपको यहाँ पे ये, ये पूरे का एंगल कितना है दोस्तों, 90 है, ये आपको पता है। एंगल जब तक आपको नहीं पता रहेगा तब तक आप इसको रिजॉल्व नहीं कर सकते, तो इसलिए ये बहुत ही शानदार सम है। तो देखो दोस्तों जब भी अगर आपको एंगल निकालना है, जैसे अगर समझो मैं, मैं इसको थीटा वन ले रहा हूँ और इसको मैं थीटा टू ले रहा हूँ। अगर सपोज मुझे थीटा वन निकालना है, थीटा वन, तो फॉर्मूला क्या आएगा दोस्तों पता है, टैन इनवर्स, टैन इनवर्स अगर आप देखोगे इसके सामने वाला साइड आपको पता है, ओ ए आपको पता होगा, O A opposite upon adjacent side, ये आपको पता है। तो यहाँ पे सामने वाला कितना है दोस्तों, थ्री है। और जब भी अगर देखो ये ट्राइंगल है, अगर सपोज ये एंगल मुझे फाइंड आउट करना है तो ये मुझे पता होना चाहिए और ये पता होना चाहिए। तो मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, अगर समझो ये ट्राइंगल है तो ये अपोजिट साइड हो गया और ये कौन सा साइड हो गया, एडजेसेंट। अगर ये दो साइड मुझे पता है तो मैं यहाँ पे टेन का फॉर्मूला अप्लाई करूंगा। अगर आपको ओ ए वाला फॉर्मूला पता होगा तो ये पता है कि नहीं पता है दोस्तों। अगर ये फोर है तो ऊपर ये भी कितना होगा, फोर, तो ये कितना हो गया दोस्तों, फोर। तो फाइनली आप क्या कर सकते हो दोस्तों, यहाँ पे आप डायरेक्टली ये एंगल निकाल सकते हो। तो यहाँ पे क्या आएगा नीचे फोर। तो अगर आप इसको कैल्सी में अगर देखने जाओगे तो फाइनली इसका आंसर क्या आएगा दोस्तों, tan inverse Three by four which is equal to thirty six thirty six point eight nine sorry eight six nine यहाँ पे हमें क्या है, थीटा का वैल्यू मिला हमें। तो यहाँ पे हमें फाइनली दोस्तों थीटा मिल गया, बट हमें थीटा वन नहीं चाहिए दोस्तों, हमें ये वाला थीटा चाहिए ये। तो मैं थीटा टू कैसे निकालूँगा दोस्तों, तो आपको पता है कि ये पूरे का, देखो ये पूरे का 90 प्लस है, तो अगर मुझे ये नीचे वाला एंगल अगर समझो मुझे 50 मिल गया तो ऊपर वाला कितना होगा, 40 होगा। तो वैसे अगर ये पूरा 90 है, ये वाला 36 है, ऊपर वाला निकालना है तो मैं क्या करूँगा, थीटा टू निकालना है, तो थीटा टू कैसे करूँगा, 90 में से ये वाले एंगल को 36.869 को क्या कर दूंगा, माइनस। तो देखो जो भी मेरा आंसर आया मैं क्या करूँगा, 90 माइनस आंसर, तो फाइनली मुझे कितना मिला दोस्तों, 53.13। तो ये मुझे वैल्यू मिला है दोस्तों। अब देखो दोस्तों ये जो वैल्यू है अगर आप ध्यान से देखोगे तो देखो ये देखो प्लीज़ ध्यान से, यहाँ पे बहुत अच्छा एक्सप्लेनेशन दे रहा हूँ। अगर ये वैल्यू मुझे 53.13 मिल रहा है, बट मुझे क्या चाहिए, हमेशा मैं ट्राई करता हूँ कि मुझे एक्स एक्सिस का रिस्पेक्ट मिल जाए। तो दोस्तों आपको अल्टरनेट एंगल आपने पढ़ा होगा छोटी क्लास में, तो ये एंगल ये एंगल कॉन्ग्रेंट होता है, तो ये वाला भी कितना हो जाएगा दोस्तों, 53 और 13। तो देखो सबसे पहला टास्क यही था कि एंगल कैसे फाइंड आउट हो गया। और ये सब अगर आप बुक में देखोगे तो भाई डायरेक्ट लिखा होता है, ये सब चीज़ें दी नहीं होती है। तो मैं डायरेक्ट यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, मेरा एंगल मिल गया, कितना मिला, 53.13। अब आप इसे रिजॉल्व कर सकते हो, कोई तकलीफ नहीं है। अगर आप रिजॉल्व करने की कोशिश कर रहे हो, थोड़ा सा और यहाँ ले रहा हूँ, रिजॉल्व करोगे तो देखो ये जिस डायरेक्शन में, देखो यहाँ पे थीटा है ना, अगर आपको एक्स भी नहीं समझा, थीटा इसका है ना, तो यहाँ कॉस आएगा। तो यहाँ पे आप डायरेक्ट क्या लिखोगे, आ, ये कितना है, वैल्यू कितना था भाई, आ, इस पे वैल्यू कितना था, 20 किलो न्यूटन। तो 20 किलो न्यूटन था, तो ये 20 कॉस ऑफ 53.13 डिग्री आएगा, दिखाई दे रहा है। और ये क्या आएगा दोस्तों, 20 साइन ऑफ 53.13 डिग्री। तो देखो जिसके साथ थीटा होगा वो कॉस हो जाएगा, जिसके साथ थीटा नहीं है वो साइन हो जाएगा, ऐसे भी आप याद रख सकते हो। अब चलते हैं दोस्तों, देखो इसके अंदर जैसे हमने parallel force system में बस समीशन ऑफ वाई निकाला था, यहाँ पे ऐसा मैटर नहीं है, यहाँ पे आपको सब निकालना होगा। तो देखो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, समीशन ऑफ, सबसे पहले समीशन ऑफ एक्स निकालूंगा, एक्स भी निकालना होगा क्योंकि एक्स डायरेक्शन में फोर्सेस हैं। अब देखो तो एक्स में कौन कौन से फोर्सेस है, अगर आप ये force देखोगे इस डायरेक्शन में आ रहा है तो इस डायरेक्शन में एक्स को हम माइनस लेते हैं। बाद में अगर आप ध्यान से देखोगे यहाँ पे कोई force नहीं है, यहाँ पे कोई नहीं है। अब देखो दोस्तों ये दोनों में रिजॉल्व ये वाला एक्स डायरेक्शन में, ये वाला जो डायरेक्शन है हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन वो आपका एक्स है, तो ये क्या आएगा उस डायरेक्शन में जा रहा है, वहाँ force जा रहा है, वहाँ मतलब प्लस साइड में जा रहा है, तो यहाँ पे क्या आएगा प्लस Twenty cos fifty three point one three degree. अब अगर मैं इसे सॉल्व करने की कोशिश करूँ हमारे प्यारे कैल्सी में तो फाइनली कैसे सॉल्व होगा दोस्तों, minus twenty plus twenty cos of fifty three point one three और फाइनली दोस्तों minus seven point nine, minus seven point nine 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 answer आ रहा था, इसको जो माइनस एट कंसिडर कर ले रहा हूँ। तो summation of F of X, हाँ अगर देखो दोस्तों माइनस एट किलो न्यूटन आएगा, और अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये माइनस में आ रहा है दोस्तों, माइनस में आ रहा है तो मतलब इसका डायरेक्शन कौन सा होगा, ये मैंने बोला ना एक्स का माइनस मतलब ये, तो आप लिखते टाइम इसको प्लस लिख दो और आप बस डायरेक्शन मेंशन कर दो। देखो डायरेक्शन आपने मेंशन कर दिया तो प्लस आप लिख सकते हो। तो फाइनली हमें पता चल गया कि ये वाला force हमारा कहाँ पे जा रहा है, समीशन ऑफ एक्स। अब next part that is summation of Y. Summation of Y अगर आप लिखने जा रहे हो, समीशन ऑफ वाई क्या आएगा दोस्तों, वाई डायरेक्शन में कितने फोर्सेस हैं, सबसे पहले नीचे से स्टार्ट करते हैं, ऊपर जा रहा है तो प्लस, ये देखो ये नीचे आ रहा है, नीचे जो फोर्सेस आता है वो माइनस होगा। बाद में दोस्तों देखो ये है ट्वेंटी, ये भी नीचे आ रहा है तो twenty sine fifty three point one three, ये हो गया। और कहीं पे आ रहा है दोस्तों, यस नहीं आ रहा है, तो ये क्या हो जाएगा twenty minus ten minus twenty sine sine fifty three point one three, और यहाँ पे आंसर दोस्तों माइनस फाइव पॉइंट समथिंग आ रहा है, मतलब मैं इसको माइनस सिक्स कंसिडर कर सकता हूँ, न्यूटन, किलो न्यूटन है सॉरी दोस्तों। तो summation of F of Y which is equal to six kilo newton, minus आ रहा है, वाई का अगर माइनस आ रहा है तो नीचे वाले डायरेक्शन में आएगा। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे ये दो चीज़ें हमने सॉल्व कर दी। अब यहाँ पे नेक्स्ट पार्ट हमें क्या निकालना है दोस्तों, रिजल्टेंट। अगर मैं रिजल्टेंट की बात करूँ तो क्या आएगा दोस्तों, समीशन ऑफ एक्स का square plus summation of Y का square which is equal to, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, देखो समीशन ऑफ एक्स कितना है एट का स्क्वायर, समीशन ऑफ वाई कितना है दोस्तों सिक्स का स्क्वायर। तो फाइनली दोस्तों रिजल्टेंट का आंसर क्या आएगा वो देखना बहुत बड़ी बात है। रिजल्टेंट जो आएगा दोस्तों अपना एट का स्क्वायर प्लस सिक्स का स्क्वायर, तो फाइनली दोस्तों रिजल्टेंट का आंसर कितना आ रहा है टेन, टेन किलो न्यूटन, तो टेन किलो न्यूटन। अब जैसे ही आप रिजल्टेंट निकाल लोगे, अब मैं चाहता हूँ कि मैं इसको नेक्स्ट पेज पे आऊँ, हाँ नेक्स्ट पेज पे मैंने इसको कॉपी कर दिया। अब ये सब चीज़ें तो हमने फाइंड आउट कर लिया है।
अब दोस्तों इसके बाद अब हमारा टास्क क्या रहेगा दोस्तों, देखो हाँ हाँ, और सबसे पहले आपको रिजल्टेंट पता होना चाहिए कि कौन से क्वाड्रेंट में ड्रॉ होगा। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे इसका प्रॉपर डायरेक्शन आपको पता चलना चाहिए कौन से क्वाड्रेंट में। जब ये दोनों फोर्सेस एक्स और वाई हम लेते हैं तो क्वाड्रेंट पता होना चाहिए। तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये इस साइड जा रहा है और वाई जो है दोस्तों नीचे साइड जा रहा है, तो ये कौन सा क्वाड्रेंट हुआ दोस्तों? अगर ये तीनों क्वाड्रेंट लेंगे तो ये कौन सा हुआ, ये वाला थर्ड। तो हमारा रिजल्टेंट जो है दोस्तों वो थर्ड क्वाड्रेंट में हमें दिखाई देगा। अब सबसे बड़ा पार्ट ये है कि हमें क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे थीटा निकालना है दोस्तों। तो थीटा अगर मैं निकालने जाऊँ तो theta which is equal to tan inverse summation of F of Y summation of F of X, resultant का डायरेक्शन हमें पता चल जाएगा। तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, tan inverse summation of F of Y कितना है दोस्तों, summation of F of Y, six है और एक्स कितना है दोस्तों, एट है, तो six by eight, six by eight. तो फाइनली अगर मैं ध्यान दूं तो यहाँ पे tan inverse six by eight, तो फाइनली यहाँ पे आंसर कितना आ रहा है दोस्तों, theta which is equal to thirty six point eight six nine. तो ये हमारा थीटा का आंसर आ रहा है। अब ये मेरा थीटा का आंसर आ रहा है तो मुझे ये थीटा भी पता चल गया। अब मेन पार्ट है दोस्तों कि मुझे एक और क्वेश्चन में एक और पार्ट दिया है। क्वेश्चन में क्या दिया है दोस्तों, find the distance of the resultant from O. हमें क्या करना है, distance of resultant from O point से क्या करना है, फाइंड आउट करना है ओ पॉइंट से। अब देखो दोस्तों ऐसे केस में सबसे पहले आपको मोमेंट निकालना होगा। तो देखो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, summation of moment of all forces from point O निकाल रहा हूँ। देखो बहुत सिंपल है, ओ पे जो जो force आ रहा है जीरो आएगा। अगर आप देखोगे ओ पे ये force आ रहा है, हाँ ये force ओ पे नहीं आ रहा है, ये ऊपर के साइड जा रहा है, तो पहला ये मैं ले लूंगा ट्वेंटी है। अब देखो सीधी सी बात है, यहाँ पे ये फिक्स है और अगर इस force से ये फिर कैसे जाएगा, ऐसे घूमेगा, उल्टा घूमेगा, उल्टा घूमेगा मतलब एंटी क्लॉकवाइज प्लस होगा और इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना आएगा, फोर। ये एक force ले लिया। अब दोस्तों अगर आप ध्यान से देखोगे तो और कौन सा मैं force ले सकता हूं, देखो दूसरा जो force है वो मैं कौन सा कंसिडर कर सकता हूं दोस्तों। हाँ हाँ, अब यहाँ पे आपको एक बहुत बड़ा मिस्टेक होगा। देखो ये, ये जब फोर्सेस मैं कंसिडर करूंगा ना, ये मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूँ, तो ये फोर्सेस मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। देखो जब ये फोर्सेस के आप डिस्टेंस लोगे ना, तो इस force का ही मतलब आपको मैंने फर्स्ट लेक्चर में समझाया था, ये होता है, आप ऐसे इसको रिजॉल्व करोगे।
तो ये चीज़ ध्यान रखना, मैंने जानबूझ के वहीं पे रिजॉल्व, मैं इसलिए कभी भी force यहाँ पे रिजॉल्व नहीं करता, मैं हमेशा इसको कभी भी अगर आपने देखा होगा फर्स्ट लेक्चर में समझाया था, अगर समझो ये force ऐसा है तो मैं इसको यहाँ पे नहीं रिजॉल्व करता, बुक में यहाँ पे रिजॉल्व है पर मैं हमेशा यहाँ करता हूँ जिससे आपको प्रॉपर समझ में आए। तो वैसे ही अगर समझो ये रेक्टेंगुलर बॉक्स है, अगर आपका force यहाँ पे आ रहा है तो इसका मतलब क्या है दोस्तों, इसका मतलब है कि यहाँ पे आ रहा है मतलब यहाँ पे आ रहा है, फिर ये इसका एक्स हो गया, ये इसका वाई हो गया। तो ये आपको सबसे मेन समझ में आना चाहिए। तो अगर समझो मैं ये force ले रहा हूँ, समझो ये force, ये कौन से डायरेक्शन में दोस्तों, एक्स डायरेक्शन में। अब ये एक्स डायरेक्शन में अगर ये force आपको दिख रहा है तो इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या आएगा दोस्तों, वाई, मतलब ये पूरा force है तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये होगा, ये होगा इस वाले पॉइंट से, तो थ्री होगा। तो अगर आप ये वाला force कंसिडर कर रहे हो, देखो ये, अगर आप ये force ले रहे हो ये, तो आपको पता है ये force यहाँ पे, तो इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या आएगा, थ्री। तो देखो मैं यहाँ पे ले रहा हूँ twenty cos fifty three point one three into, देखो एक्स डायरेक्शन में जा रहा है और इस force का मतलब इस पॉइंट पे, इस पॉइंट से अगर मैं एक्स का डिस्टेंस कंसिडर करूँ, अगर समझो ये एक्स डायरेक्शन में जा रहा है तो मैं वाई का डिस्टेंस लूंगा, तो क्या आएगा थ्री। अब देखो दोस्तों ये force की वजह से इंपैक्ट क्या होगा, सपोज देखो ओ से आपको कंसिडर करना है, ओ पे देखो लाइन है, ओ पे ये लाइन है, ये वाला जो force है यहाँ से जा रहा है, मैंने हमेशा बोला कि यहाँ से ही कंसिडर करना है, यहाँ से जा रहा है तो फिर ये कैसे होगा, या तो आपको यहाँ पे भी रखना है तो यहाँ से भी आप समझ सकते हो ये लाइन है, और यहाँ से ये force जा रहा है तो फिर ये कैसे घूमेगा, पर आपका फिक्स पॉइंट ये है तो यहाँ ही से कंसिडर किया करो। तो ये वाला force जो है यहाँ से जा रहा है तो ये फिर कैसे घूमने लगेगा दोस्तों, क्लॉकवाइज। तो ये जो force यहाँ है इसको थोड़ा पीछे से लेके चेक कर लिया करो कि कैसा घूम रहा है, तो उसकी वजह से कैसा आएगा दोस्तों, क्लॉकवाइज, और क्लॉकवाइज क्या होगा दोस्तों, माइनस। अब ये वाला पार्ट होने के बाद अब नेक्स्ट पार्ट है दोस्तों, आ, और हमने कौन सा लिया, जो जो मैं हमने ले लिया है, देखो ये हमने कंसिडर कर लिया है, ये हमने कंसिडर कर लिया है, ये तो ज़ीरो आएगा, ये हमने कंसिडर कर लिया है। अब ये कंसिडर कर ले रहे हैं दोस्तों twenty sine of fifty three point one three multiply by, अब देखो ये force दिखने में यहाँ पे पर एक्चुअल में यहाँ पे, तो यहाँ पे अगर ऐसा force आएगा, ऐसा force कौन से डायरेक्शन में जा रहा है, वाई, तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या होगा, एक्स। तो ये डिस्टेंस कितना है दोस्तों, इस पॉइंट से फोर है। और सबसे पहली चीज़, अगर सपोज मैं यहाँ पे, यहाँ पे भी हूँ, यहाँ पे भी हूँ, अगर ये force यहाँ से आ रहा है तो ये कौन से डायरेक्शन में घूम रहा है, क्लॉकवाइज, तो क्या आएगा दोस्तों, माइनस। अब ये हो गया। अब यहाँ तक का पार्ट होने के बाद दोस्तों ये force अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये force अगर देखोगे तो भाई ये पॉइंट ओ पे आ रहा है, तो ये हमेशा ध्यान रखना, अगर जैसे कोई force अगर पॉइंट ओ पे आ रहा है, यहाँ से आ रहा है, यहाँ से आ रहा है, या ओ से जा भी रहा है, तो देखो ये force ओ की ओर आ रहा है तो ये ज़ीरो ही होगा। तो ये दो force तो ज़ीरो हो गए, तो मैंने ये ले लिया, एक दो ले लिया, तो टोटल तीन लिया, एक दो तीन, हाँ परफेक्ट है। और हमेशा याद रखना, मैंने आपको इसके प्रीवियस लेक्चर्स में बताया था, यहाँ पे कुछ मूवमेंट दिया है, अब मोमेंट यहाँ पे जो दिया है तो आपने, हम कौन सा मोमेंट लेते हैं, एंटी क्लॉकवाइज को हम क्या लेते हैं दोस्तों, प्लस। तो यहाँ पे जो हमारा मोमेंट है, देखो ध्यान से देखो, ये एंटी क्लॉकवाइज है, ठीक है, घड़ी का उल्टा डायरेक्शन है। प्लीज क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज पे सबसे पहला काम करो, नहीं तो फिर मेन आपका डाउट वहीं पे आएगा। तो ये एंटी क्लॉकवाइज जा रहा है। अब एंटी क्लॉकवाइज को हम क्या लेते हैं दोस्तों, प्लस। तो ये मोमेंट को आप डायरेक्ट प्लस कर लेना, बस ये देखना कि सभी किलो न्यूटन में, ये भी किलो न्यूटन में है ना, हाँ ये देख लेना, मीटर में है, ये भी मीटर में है, तो फिर कोई दिक्कत नहीं, डायरेक्ट प्लस कर लेना। वही अगर क्लॉकवाइज होता तो डायरेक्ट माइनस होता। तो summation of moment of all forces at point O, अगर मैं इसको सॉल्व करने की कोशिश करूं तो 20 multiply by 4, 20 cos into 3 minus 20 sine 53.13 into 4 plus 40। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे जो हमारा आंसर है 20 किलो न्यूटन मीटर, ये हमारा फाइनल आंसर यहाँ पे आया है। अब मुझे क्या करना है दोस्तों, परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालना है, तो मैं बैरिंगम्स थ्योरम का यूज़ करूंगा और परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालूंगा। तो using Varignon theorem, summation of moment of all forces at point O, resultant into D. अब देखो दोस्तों यहाँ पे रिजल्टेंट आपने निकाला है। अब देखो दोस्तों सबसे पहली चीज़ मोमेंट ऑफ ऑल फोर्सेस कितना है दोस्तों, 20 है। अब दोस्तों देखो एक सबसे बड़ी चीज़ है कि रिजल्टेंट जो आपने लिया है, रिजल्टेंट कितना है भाई, रिजल्टेंट 10 है। देखो रिजल्टेंट कितना है, 10 है, तो ये कितना आया 10, और इंटू ए क्या है, डी है। अब मैंने यहाँ पे रिजल्टेंट को मैंने प्लस कंसिडर किया है। अब दोस्तों देखो अगर ध्यान से देखोगे तो ये देखो ये 20 से अगर मैं, अ, 10 को डिवाइड करूँ तो आंसर डी का कितना आ रहा है, 2। अब यहाँ पे आपको ध्यान देने की ज़रूरत है, बहुत ही अच्छे से समझने की ज़रूरत है कि ये जो है वो रिजल्टेंट आएगा एक्चुअल में कहाँ पे, ये रिजल्टेंट एक्चुअल में आएगा कहाँ पे। तो दोस्तों देखो ये ओ पॉइंट है, तो ये ओ पॉइंट की वजह से ये जो रिजल्टेंट है इस ओ पॉइंट के या तो यहाँ आ सकता है, और देखो आपको तुरंत पता भी चल रहा है कि ये इसका डायरेक्शन कौन सा है, कैसे आपको पता चल रहा है। अब देखो मैं इसको लोकेट कर रहा हूँ बहुत अच्छे से, तो ये वाला पार्ट मैंने लिया, ये पूरा मैं रफ कर दे रहा हूँ, इसकी ज़रूरत नहीं है, पीछे मैंने सब लिखा है। अब देखो लोकेशन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब आप में से किसी को कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए सर आप देखो मैंने वहीं पे आपको बताया था कि अपना जो रिजल्टेंट है वो थर्ड क्वाड्रेंट में आ रहा है। ये मेरे को कैसे पता चला था, मेरा समीशन ऑफ एक्स जो था और समीशन ऑफ वाई मुझे बता रहा था। समीशन ऑफ एक्स मुझे क्या बोल रहा था, ये डायरेक्शन, समीशन ऑफ वाई मुझे नीचे वाला डायरेक्शन दे रहा था। तो अगर ये अपना क्वाड्रेंट सिस्टम तो ये है और ये है, तो मतलब रिजल्टेंट मेरा यहाँ ही आएगा। तो इसलिए रिजल्टेंट को मैं जैसे मैं पहले के केस में लेता था ना, अब समझो ये मेरा डायग्राम है। अगर मैंने रिजल्टेंट ऐसे ले लिया तो नहीं चलेगा दोस्तों। तो रिजल्टेंट मुझे तो पहले ही पता चल गया कि थर्ड क्वाड्रेंट में है, तो या तो मेरा रिजल्टेंट यहाँ पे आएगा, देखो मैं यहाँ पे बना रहा हूँ, या तो मेरा रिजल्टेंट दोस्तों यहाँ पे आएगा, या तो रिजल्टेंट यहाँ पे होगा, या तो रिजल्टेंट नीचे साइड में होगा। दोनों में से कोई एक रिजल्टेंट मेरा होगा, क्योंकि ओ पॉइंट की वजह से एक तो यहाँ पे थर्ड क्वाड्रेंट में जा सकते हैं, यहाँ पे जा सकते हैं, दो में से एक मेरा आंसर है। अब दो में से कौन सा मेरा आंसर है, बहुत सिंपल सा है, आपको ज़्यादा कुछ तकलीफ लेने की जरूरत नहीं है। अब देखो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहली चीज़ अगर आप ध्यान से देखोगे तो आप अपने मोमेंट को जाके देखो, मोमेंट का आंसर क्या है। मोमेंट का आंसर क्या है दोस्तों, मोमेंट यहाँ पे मैंने लिखा प्लस में आया, प्लस में मतलब एंटी क्लॉकवाइज, मतलब ये दोनों force से एंटी क्लॉकवाइज कहाँ पे मैनेज हो रहा है, देखो यहाँ पे, ये देखो ये है। अब यहाँ से ये force आया दोस्तों, देखो मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, समझो यहाँ पे ये है ओ पॉइंट से और ये force आया, तो ये force इसको कहाँ पे रोटेट कर रहा है, देखो ये force यहाँ पे आया, इसको धक्का दिया तो ये घूमने लगा। कौन से डायरेक्शन में घूम रहा है दोस्तों, देखो कौन से डायरेक्शन में घूम रहा है, एंटी क्लॉकवाइज, तो मतलब ये force अपना परफेक्ट है। अगर इन केस इसका एक और मेथड है, सॉल्व करके आप निकाल सकते हो, पर मैं हमेशा बोलता हूँ कि यार उस मेथड में मत जाओ, डायरेक्ट आप सॉल्व कर सकते हो। अब देखो जैसे ये force है, अब देखो यहाँ पे ये लाइन है, अगर समझो यहाँ से ये force आया, अगर इसने इसको धक्का मारा, समझो ये धक्का मारा, तो ये देखो ये घड़ी के सुई की तरह चल रहा है, ये देखो घड़ी ऐसी चलती है ना भाई, इसने अगर इसको धक्का मारा तो क्लॉकवाइज है, अगर वहां पे माइनस होता हमारा मोमेंट तो हम ये वाला लेते, बट हमारा मोमेंट क्या है दोस्तों, प्लस है, तो इसलिए अब देखो ये वाला आप ध्यान से देखो ना, ये देखो यहाँ पे है, इसने धक्का मारा, देखो ये घड़ी का थोड़ी ना, घड़ी का उल्टा डायरेक्शन है, देखो घड़ी का उल्टा डायरेक्शन है, तो कौन सा हमारा force रहेगा दोस्तों, ये ऊपर वाला। और दोस्तों ये हमारा रिजल्टेंट है, रिजल्टेंट का आंसर कितना है, रिजल्टेंट का आंसर है कितना है भाई, रिजल्टेंट का आंसर, रिजल्टेंट का आंसर है टेन किलो न्यूटन, तो ये टेन किलो न्यूटन। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आ रहा है, इसको आप करते टाइम लिखते टाइम ऐसे भी लिख सकते हो, ऐसे मस्त ले सकते हो। देखो मुझे ये समझ में आ गया कि भाई ये कितना है, टेन किलो न्यूटन, तो टेन किलो न्यूटन हमने दिखाया। और अगर आप ध्यान से अच्छे से देखने की कोशिश करोगे तो इसका इंक्लिनेशन भी मुझे पता है, इंक्लिनेशन इसका एक्स एक्सिस के साथ अगर आप यहाँ पे दिखाना चाहते हो तो यहाँ पे ही दिखा सकते हो। थीटा हमें पता है थर्टी सिक्स है ना कुछ रिजल्टेंट का, थर्टी सिक्स पॉइंट एट सिक्स है रिजल्टेंट का, तो ये मैं चाहूँ तो यहाँ पे भी दिखा सकता हूँ थर्टी सिक्स पॉइंट एट सिक्स ऐसे भी दिखा सकता हूँ। आपको अगर ऐसे नहीं दिखाना है, जैसे ये लाइन आपको एक्सटेंड नहीं करना था, तो आप यहाँ पे भी रैंडमली लेके, क्योंकि वो विथ एक्स एक्सिस ही रहता है, तो आप यहाँ पे भी मेंशन कर सकते हो। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कहाँ मेंशन करोगे। तो देखो यहाँ पे मैंने फाइनली यहाँ पे थीटा भी लिख दिया, Thirty six point one six है, कितना है? Thirty six point eight six nine, eight six nine. अब देखो दोस्तों सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आ रहा है कि अब परपेंडिकुलर डिस्टेंस यहाँ से आप दिखा दो, यहाँ से ये इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, ये कितना आया, टू आया, टू मीटर हो गया। तो ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस हमारा रिजल्टेंट आ गया यही। तो देखो ये पूरा का पूरा प्रोसीजर आपके दिमाग में दोस्तों बैठ गया है। अगर ये पूरा का पूरा प्रोसीजर अगर आपके दिमाग में बैठ गया तो आप आराम से इस टॉपिक के अंदर बहुत अच्छे से कवर कर सकते हो। अब मैं इसके बाद वाले लेक्चर्स में एक और सम इस टॉपिक का लेकर आ रहा हूँ और ज़रूर आप उस सम को सॉल्व करो, फिर देखो आपके अंदर और कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा। वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।